नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य, jQuery वीडियो सीरीज़ में आपका स्वागत है। आ, ये वीडियो सीरीज़ लास्ट है हमारा, ठीक है। इसमें हम प्रोजेक्ट बताएंगे आपको। एक नॉर्मल सा प्रोजेक्ट तैयार किए हैं जिसमें फ़ोटो स्लाइड हो रहा है, ठीक है। ये सिर्फ नॉर्मल एनिमेशन जो हमने थर्ड सेकंड लेसन में एनिमेशन पढ़ा था उसी से तैयार करेंगे, ठीक है। बाकी सब आप इसमें एनिमेशन इफ़ेक्ट्स में और भी सब है, फे, फेज, स्लाइड, ये सब आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल हम इतना यूज़ करेंगे, ठीक है, सिर्फ एनिमेशन का। तो तैयार करते हैं, आइए। पहले की तरह नॉर्मल हमारे पास तीन पेज हैं, index dot P H P, my dot J S and my dot C S S, ठीक है। और तीनों एक दूसरे से लिंक है। फर्स्ट ऑफ jQuery हमारा है, ठीक है। आ, इसमें कॉल किया गया। दूसरा माई फाइल है, माई जे एस एस, माई जे एस जिस जिसमें हम अपना jQuery लिखेंगे वर्क, और ये माई सी एस एस कॉल किया गया। और ओपन, और इसको आप देखिए ज़रा, इसमें हमारी कौन कौन सी, हमारे ये index dot P H P ये हमारी फाइल है, ठीक है। आ, एक मिनट, हाँ, index dot P H P ये हमारी फाइल है। इससे कौन कौन किसको किसको लिंक कराएं, jQuery की फाइल को लिंक कराएं और माई जे एस की फाइल को लिंक कराएं एंड माई, इसको हटा देते हैं, and my dot C S S की फाइल को लिंक कराएं। एंड यहाँ पे एक इमेज नाम की फाइल है, फोल्डर है, उसमें हमने चार इमेज को रख लिया है, ठीक है, स्लाइड कराने के लिए, जिसमें हमने image one dot J P G, I M G two dot J P G, I M G three dot J P G, I M G four dot J P G को नाम से पहले से सेव करके रखे हैं। तो आइए हम लोग फटाक से सबसे पहले index dot P H P में हम लोग वर्क करते हैं। तो एक हम डिव बनाते हैं सबसे पहले, डिव, ये तो हुआ हमारा एरिया, किस एरिया पे वर्क करेंगे हम, और इस पे हम डिव का डिव को डिफाइन कर देते हैं। विथ हम दे देते हैं, सॉरी विथ दे देते हैं हम लोग हंड्रेड परसेंट एंड हाइट देते हैं हम चार सौ P X and border two P X solid and red. And इसका आउटपुट हम लोग फटाक से देखते हैं।
ये है हमारा इसका आउटपुट। ओके, चार सौ पी एक्स का है और हंड्रेड परसेंट है ये। तो इसी पे हमारा गैलरी स्लाइड होगा इमेज। अब इसके अंदर हम चार इमेज रखते हैं। I M G image S R C को कॉल कराया और इमेज फोल्डर के अंदर है, इमेज फोल्डर के अंदर है I am G one नाम से dot J P G. Okay, and class हम दे देते हैं, क्लास दे देते हैं I am जी वन, इस क्लास का नाम रहेगा। एंड इसको हम लोग फोर टाइम्स कॉल करा लेते हैं। और ये है हमारा इमेज टू, ये है इमेज थ्री, ये है image four, class name two, three and four, and output is O. Okay, तो ये हमारा आउटपुट है, एक के नीचे एक के नीचे एक, चारों आ गए। अब सबसे पहले सी एस एस का काम है हमारा, जित, जितना भी इमेज फाइल है, इमेज का है, उसको क्या करना है, विथ जो है हंड्रेड परसेंट कर दें। हंड्रेड परसेंट करने से क्या होगा, ये हंड्रेड परसेंट में शिफ्ट हो गया। And height, and height, height चार सौ पी एक्स कर देते हैं। चार सौ पी एक्स करने से क्या होगा, वो उसके बराबर हो गया, साढ़े चार सौ पी एक्स, चार सौ पी एक्स के हो गए। अब क्या करना है कि ये सारे को जितना का जितना है ये सब एक लाइन में आ जाए, या फिर कुछ ऐसा करना होगा जिसमें सिर्फ यहाँ से लेके यहाँ तक में आ जाए, ठीक है। तो उसके लिए हमको इसको पोजीशन रिलेटिव करना होगा। ओके, एंड पूरे इमेज को, यानी ये इमेज जो है ना, ये चारों पे वर्क हो रहा है, ठीक है। हमने क्लास नहीं लिया है, हमने इमेज लिया है। इसमें पोजीशन हम दे देते हैं एब्सोल्यूट, हाँ, सब एक के अंदर एक शिफ्ट हो गया, इसी के अंदर चारों पोस्टर फिक्स हो गए हैं। अब हम आपको एक एक करके समझाते हैं ना। सबसे पहले हम ये तीनों इमेज को यहाँ से हटा देते हैं। इमेज वन सेव किए, इमेज वन को हम I am G image, अब देखिए यहाँ पे class I M G one, क्योंकि हमको क्लास को लेना है, एक क्लास को, प्रॉपर क्लास को, ठीक है। इस क्लास को लिए, इस क्लास की विथ को हम इस क्लास की विथ को हमने विथ को क्या कर दें, और विथ हम कर देते हैं, ज़रा ध्यान दीजिएगा, अभी हम आपको ट्वेंटी परसेंट करके दिखाते हैं क्या हो रहा है। ये देखिए ट्वेंटी परसेंट में सिर्फ एक सिंगल का, अभी क्या है बाकी सबको हमने हटा दिया है, ट्वेंटी परसेंट। इसी तरह हम वन परसेंट करेंगे, टेन परसेंट करेंगे और छोटा, वन परसेंट करेंगे बहुत छोटा। देखिए यहाँ पे दिख रहा है हल्का सा एकदम आपको, ठीक है। एंड अगर हम इसको ज़ीरो परसेंट कर दें तो ये यहाँ पे है पर इसका अस्तित्व खत्म, पता नहीं चल रहा है, ये ज़ीरो परसेंट है, यहाँ पे है, ठीक है। बट हम एक चीज़ आपको दिखाते हैं, और ये देखिए टेन परसेंट है, हम यहाँ पे इसको लेफ्ट दे रहे हैं क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट ये लेफ्ट में ही है, लेफ्ट से ज़ीरो, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट लेफ्ट से ही है क्योंकि यहीं से ले रहा है। लेकिन अगर हम यहाँ पर राइट देते हैं, राइट से ज़ीरो, तो क्या होगा, ये इधर शिफ्ट हो जाएगा। देखिए ये इधर शिफ्ट हो गया ना। तो first of all image one को हम लेफ्ट कर रहे हैं, लेफ्ट से ज़ीरो, एंड इसका विथ भी ज़ीरो, यानी इमेज यहाँ पे है पर यहाँ इमेज दिख नहीं रहा है क्योंकि इसकी विथ ज़ीरो परसेंट है। तो ये हुआ हमारा इमेज वन का हाल। अब हम वापस से इमेज टू को लाते हैं और ये दोनों को गायब कर देते हैं। इमेज टू, अब देखिए ये हमारा इमेज टू है। काम करते हैं सारे इमेजेस पे ना इमेज का नाम लिख देते हैं फटाफट, हाँ, ताकि क्लियर रहेगा ना। इससे jQuery क्लास के अंदर इमेज वन को एडिट करते हैं हम, एडिट, ये पेंट में आया, I M G, I M G, इसको न, इसका कलर ये देते हैं I am G one, ये हुआ हमारा image one. Save and edit, and I M G two, ये हुआ हमारे image two. Save, edit, I M G three, image three, edit, I M G four image four save. तो अब क्या है कि सारा इमेज पे हमारा इमेज वन है, इमेज टू है, इमेज थ्री है, इमेज फोर है। डन। हम्म सो तो अब हमारा इमेज टू है, इसको ज़रा हम यहाँ पे रिफ्रेश करते तो देखिए यहाँ पे लिखा रहेगा इमेज टू। तो इमेज टू को अब देखिए क्या है कि इमेज यहाँ पे dot I M G two को हमको क्या करना है, इमेज टू को हम करने वाले हैं सबसे पहले इसका विथ जो है आपको ट्वेंटी परसेंट करके दिखाते हैं एंड इसको राइट से ज़ीरो करेंगे तो ये राइट से सटा हुआ रहेगा। ये देखिए राइट से सटा हुआ है ना, दिख रहा है आपको यहाँ पे। तो हमको राइट से सटा है तो इसका मतलब अगर हम इसको दस करेंगे तो राइट से ही सटा रहेगा ये। इसी तरह अगर हम इसको ज़ीरो परसेंट कर देते हैं तो ये राइट में ही है लेकिन ये दिख नहीं रहा है। ओके, तो ये हुआ। नाउ अब हम इमेज थ्री को लाते हैं, इमेज फोर को फिलहाल के लिए हटा देते हैं। इमेज फोर is over. अब देखिए ये यहाँ पे हमारा इमेज थ्री आ गया। अब इमेज थ्री को भी लेफ्ट से, अब क्या हुआ था, अभी लेफ्ट से हमने जीरो किया था और यहाँ पे एक इमेज है हमारा जो गायब है, राइट से भी हमने जीरो किया, एक इमेज गायब है। अब ये इमेज को यहाँ रखेंगे वापस, लेफ्ट से जीरो और इसको गायब करेंगे, यानी सेम प्रोसेस इमेज वन में जो हुआ था वही इमेज थ्री में करेंगे। तो यानी comma I M G sorry dot I M G three, ये भी इसका अस्तित्व इधर है पर गायब है। सेम कंडीशन हम यहाँ पे भी करेंगे, comma dot I M G four. अच्छा फोर अभी आया नहीं है, फोर को हम आपको दिखा देते हैं पहले, यहाँ पे कुछ नहीं है एंड फोर ये रहा हमारा फोर एंड रिफ्रेश करेंगे, ये देखिए फोर आया। फोर को भी हम इसी तरह, फोर को भी हम इधर की तरफ शिफ्ट कर रहे हैं, डॉट I M G four. तो इस वक्त कोई इमेज नहीं है मेरे पास फिलहाल के लिए, तो दिखने के लिए कोई तो कोई इमेज होना चाहिए, इसलिए I am ji four को हम हटा देते हैं। हमारे पास इमेज फोर सबसे पहले हमारे सामने इमेज फोर ओपन रहेगा। अब हमारा पार्ट आता है, ये तो बहुत नॉर्मल था, C S S and P H P का इंडेक्स का काम खत्म। अब हमारे पास माई डॉट जे एस की फाइल पे कॉल करेंगे। इसमें हम क्या डालेंगे, डॉलर Dot I M G four, क्योंकि अभी हमारे पास फोर है, पे अगर डॉट क्लिक हो तो क्या हो, फंक्शन, फंक्शन वर्क करे, कौन सा, क्या dollar dot I M G four. अब देखिए I am ji four क्या हो, एनिमेट हो, एनिमेट हो, उसका जो विथ हो। अच्छा एक चीज यहाँ पे आ, क्या करना होगा कि I am जी का एक अलग हम बना लेते हैं, I M G four dot I M G four का जो ये होना चाहिए राइट से, राइट से ज़ीरो, क्योंकि ये अगर जाए तो राइट की तरफ जाए। अभी अगर हम इसमें अगर इसको दे देते तो ये ज़ीरो विथ तो हमको दिखता नहीं यहाँ पे एग्जैक्टली, इसलिए हमको इसको अलग से बनाना पड़ा, लेकिन हमको राइट से ज़ीरो देना है क्योंकि दो लेफ्ट से ज़ीरो है, मतलब लेफ्ट साइड में सटा हुआ है दो, और दो को हमको राइट साइड से सटाना है, ठीक है। तो थ्री को हम थ्री, टू को हमने राइट साइड से सटाया, ठीक है। इसी तरह इसको भी फोर को भी राइट साइड से टच करा रहेंगे हम लोग। तो ये हमारा सी एस एस में हुआ। तो एनिमेट करेंगे इसका विथ, विथ हो क्या हो विथ, अच्छा ऐसे नहीं होगा, सॉरी यार, ये होगा करली ब्रैकेट, then with हो क्या हो, सबसे पहले 80% हो जाए क्लिक करने पे। अब जरा इस पे ध्यान दीजिएगा, क्लिक करते ही ओ क्या हुआ, कुछ तो प्रॉब्लम हुआ भाई, रिफ्रेश नहीं किया क्या हमने? यस, रिफ्रेश नहीं किया था हमने। यहाँ पे क्लिक करते ही इसकी विथ 80% हो, यानी यहाँ पे क्लिक किए, अच्छा हमने राइट यहाँ पे जो दिया है इसलिए वो राइट से टच है, हमने राइट से जीरो दिया है इसलिए राइट से ये टच है यहाँ पे, याद रखिएगा। तो हमने क्लिक करते, अगर हम नहीं देते यहाँ पे, जैसे अभी हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे अगर हम नहीं दे रहे हैं ना तो ये ऑटोमेटिक लेफ्ट की तरफ ये भागता, तो हमको सबसे पहले हमने राइट दिया है इसको, ये इधर आया, डन। तो अभी क्या हमने किया यहाँ पे कि इसका विथ जो है 80% हो, विथ 80% हो। अब इसी तरह हम यहाँ पे कॉमा देंगे, विथ जो हो आ, वो हो जाए 60%, यानी 80 के बाद 60 हो जाए। अब देखिए जरा क्लिक किए तो ये 80 फिर 60 एंड कॉमा, इसी तरह विथ जो है उसका हो जाए 40%, फिर कॉमा विथ जो है हो जाए 20% एंड कॉमा विथ विथ क्या हो, ज़ीरो परसेंट, डन। तो ये ये काफ़ी सिंपल है, आ, ये आ, एक एनिमेशन को यूज़ करके बनाया जा रहा है, ठीक है। फिलहाल स्लाइडर इस तरह बनता नहीं है, लेकिन आप इस तरह बना सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं, इजी है। आप क्लिक किए और ये स्लाइड ओके, ये यहाँ पे है लेकिन यहाँ पे गायब हो गया। पहले एट्टी परसेंट, फिर सिक्सटी परसेंट, फिर फोर्टी परसेंट, फिर twenty percent and then zero percent हो गया, ठीक है। ये इधर गया। अब क्या है कि ये इमेज फोर है, इसी तरह अब ये इमेज फोर तो जा रहा है, लेकिन इमेज थ्री उसी क्रम में आया। जैसे ये एट्टी परसेंट है तो अभी देखिए इमेज थ्री इधर है ना हमारा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे सी एस एस थ्री में आप देखेंगे ज़रा, तो इमेज थ्री का विथ जो है जीरो परसेंट है और लेफ्ट में है, लेफ्ट में ये पहले से पड़ा हुआ है। तो हम इमेज थ्री को यहाँ पे हम देंगे, क्या देंगे, इमेज थ्री को ट्वेंटी परसेंट देंगे, यानी यहाँ से ट्वेंटी परसेंट ये आएगा, फिर फोर्टी परसेंट देंगे, फिर सिक्सटी परसेंट देंगे इसी क्रम में, फिर एट्टी परसेंट देंगे एंड then last में हंड्रेड परसेंट देंगे। तो इससे क्या होगा कि ऐसा लगेगा कि एक स्लाइड दूसरे स्लाइड को पुश कर रहा है। जरा ये देखिए, रिफ्रेश किया एंड ए या क्या हो रहा है कि अब ध्यान दीजिएगा कि ये जो एट्टी है तो एट्टी जब इधर से शिफ्ट हुआ तो इधर राइट की तरफ शिफ्ट हुआ तो लेफ्ट से ट्वेंटी परसेंट ये वाला इमेज आया, एंड जब सिक्सटी परसेंट हुआ तो फोर्टी परसेंट ही आया, फोर्टी परसेंट हुआ तो सिक्सटी परसेंट, इसी तरह ट्वेंटी, एट्टी एंड लास्ट में जीरो एंड हंड्रेड। तो ये हुआ फोर से ये थ्री, थ्री वाला फोर को पुश किया, ऐसा ऐसा आ, हो रहा है। अब हम वापस जब थ्री पे क्लिक करें तो इधर से एक इमेज निकल के आया जो कि इसको पुश करें थर्ड को। अच्छा, अब यहाँ तक तो ये हो गया, ये मेरा फर्स्ट स्टेप था जो क्लियर हो गया। अब वेरी सिंपल है, अब इसको हम पूरा उठाएंगे, कॉपी पेस्ट कर देंगे, सिंपल सा। हम्म, हम्म, हम्म। ये कॉपी पेस्ट हो गया। अब यहाँ पे इमेज फोर को क्लिक कर रहे थे, अब यहाँ पे इमेज थ्री को अगर क्लिक करें तो इमेज थ्री वापस उसी तरह एट्टी, सिक्सटी, फोर्टी, ट्वेंटी पे जाए। एंड अब कौन सा वापस आया, अब इधर से वापस आना है, तो अभी तो फोर गया है इधर वापस, लेकिन फोर के अलावा और कौन सा है, यहाँ पे सी एस एस में जरा ध्यान दीजिएगा, फोर के अलावा टू है, टू भी राइट की तरफ है, तो राइट वापस आया राइट से, तो हम यहाँ पे टू को वापस लाएंगे।
ओके, यानी थ्री पे क्लिक करें तो टू वापस आया। एंड now save करते हैं एंड ज़रा देखते हैं, फोर गया एंड वापस थ्री पे क्लिक किए तो टू आया एंड टू इधर आ गया ना, तो अब इधर से भी कोई को वापस आना चाहिए, ठीक है। अगर हम टू पे क्लिक करें, वही प्रोसेसर, अगर हम वापस टू पे क्लिक करें तो वन वाला इमेज वापस आया। तो ये हमने ये कॉपी किया, सिंपल कॉपी एंड पेस्ट किया यहाँ पे। अब टू पे क्लिक हो तो टू वाला वैसे ही 80, 60, 40 एंड 20 करके हाइड हो जाए एंड वन वाला वापस उसी तरीके से आया। ये देखिए रिफ्रेश किया हम एक बार, फोर वाला image three two and now one, and one पे क्लिक करें तो अगेन ये फोर वाला वापस से आ जाए। तो वही प्रोसीजर करेंगे हम लोग, इसको कॉपी एंड पेस्ट करेंगे यहाँ पे एंड अभी वन पे क्लिक हो रहा है एंड वन ही जा रहा है वापस एंड कौन सा वापस आ रहा है यहाँ पे, फोर वापस आ रहा है एंड ये हमारा complete four three two and one and now four three two one. तो ये एक आपका स्लाइड तैयार हो गया और ये बहुत सिंपल टेक्निक्स हैं, ठीक है। और भी बहुत से इसमें आप यूज़ कर सकते हैं कि ऑन क्लिक पे यहाँ इसकी पूरी विथ छोटी हो और इमेज कटते हुए स्लाइड हो, वो तो थोड़ा पहले आपको एक सिंपल स्लाइड ही समझना होगा, इसके बाद ही आप आगे और भी स्लाइड समझ सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ये वेरी सिंपल था और आप इसको घर पे ज़रूर ट्राई करें, ठीक है। आप बनाएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताएं, कोई कमी हो ये भी बता सकते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम आगे और भी अच्छे अच्छे वीडियो आप सब्सक्राइब करेंगे तो ज़रूर देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नेक्स्ट कोई अच्छे प्रोजेक्ट के साथ। ये हमारा jQuery का प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है पूरा का पूरा, ठीक है। jQuery में अगर आपको कोई भी नया क्वेश्चन पूछना हो तो आप हमसे ज़रूर पूछ सकते हैं। तो ठीक है, नेक्स्ट प्रोजेक्ट के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।